Hello everyone, welcome back to the Vedic Academy. तो इंट्रोडक्शन के बाद हमने जो Chapter स्टार्ट किया था वो था cells the fundamental units of life. और इस Chapter के अंदर हमने काफ़ी कुछ पढ़े थे, जैसे स्टार्ट किया था हमने पहले डिस्कवरी ऑफ सेल से, और फिर हमने कुछ Structure का स्टार्ट भी किया था, Structure of the cells, जिसमें हमने स्टार्टिंग में Cell Membrane, Cell wall, ये सारे पार्ट्स के बारे में पढ़ा था, और साथ ही साथ हमने आ, कुछ साइंटिस्ट के बारे में जाना था। तो आज हम उसी श्रृंखला को आगे बढ़ाएँगे और हम पढ़ेंगे जो आगे के डिफरेंट Cell Organelles हैं, उनके functions और उनसे जो रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं उनको। तो चलिए Chapter स्टार्ट करते हैं।
The Vedic Academy.
Video start करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे हमें काफ़ी सपोर्ट मिलता है। तो पिछले वीडियो में हमने सेल डेफिनेशन एंड फैक्ट्स देखा था, इसमें जो साइंटिस्ट से डिस्कवरर्स थे उनके नाम थे। इसके अलावा Structure of Cell स्टार्ट किया था, जिसमें हमने एनिमल सेल्स और प्लांट सेल्स के बीच का डिफरेंस देखा था, और साथ ही जो different parts of the cells होते हैं और उनके जो functions होते हैं उनको स्टार्ट किया था। इसमें हमने Cell wall और Cell Membrane को कवर किया था, साथ ही हमने Osmosis और diffusion को भी थोड़ा मोड़ा जाना था। तो इसी श्रृंखला में हम आज आगे बढ़ेंगे और स्टार्ट करेंगे Cytoplasm से। Cytoplasm जो होता है ये कलरलेस फ्लूइड होता है, और Cytoplasm के बारे में हमने जैसे स्टार्ट किया था, अगर मैंने आपको बताया था कि जैसे सपोज ये सेल होता है, एनिमल या प्लांट सेल, तो इसका बाहर का जो मेम्ब्रेन होता है Cell Membrane होता है, उसके अंदर Nucleus होता है, उसके अंदर छोटे-छोटे और Organelles होते हैं, Cell Organelles, और इनके अलावा अलग-अलग शेप के रहते हैं Cell Organelles, कुछ ऐसे रहेगा, कुछ ऐसा रहेगा। और इनके अलावा जो बाकी जो फ्लूइड भरा रहता है, जो कलरलेस फ्लूइड भरा रहता है इसके अंदर, वो होता है Cytoplasm. तो Cytoplasm is the fluid content inside the plasma membrane and outside the nucleus. तो आप देख सकते हैं ये जो हमारा कोई भी सेल होता है उसके अंदर एक Nucleus होता है और बाहर होता है Cell Membrane. इसके अंदर जो भी फ्लूइड भरा रहता है, कलरलेस फ्लूइड, वो होता है Cytoplasm. और इस Cytoplasm में अलग-अलग Organelles, सेवरल Organelles जो है वो फ्लोट करते रहते हैं, ठीक है। और ये जो सभी Organelles होते हैं इनका सबका कुछ ना कुछ डिफरेंट डिस्टिंक्ट functions होता है, उनका क्या रोल है ये भी हम जानेंगे थोड़ी देर में, ठीक है। यहाँ पे एक और फैक्ट लिखा है, आप देख सकते हैं, वायरस जो होते हैं वो लैक कोई भी मेम्ब्रेन उनमें नहीं होता है, इसलिए वो बिल्कुल इनएक्टिव होते हैं जब वो नेटिव फॉर्म में रहते हैं। कहीं भी ऐसे फ्लोट करते रहेंगे तो इनएक्टिव रहेंगे, कुछ नहीं करेंगे। बट जैसे ही वो किसी बॉडी, ह्यूमन बॉडी या फिर किसी भी ऑर्गेनिज्म के बॉडी में घुसते हैं, then they use their mechanism to multiply, तब वहाँ पे मल्टीप्लाई वो कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए Cytoplasm का फंक्शन सब देख लेते हैं। Many chemical reactions takes place in the cytoplasms. तो जैसे अब ये हमारा सेल हो गया, सेल के अंदर जितने भी केमिकल रिएक्शंस बहुत सारे होते हैं वो Cytoplasm के अंदर ही होते हैं, ठीक है। जैसे कुछ भी प्रोटीन टूटना हो या रेस्पिरेशन का प्रोसेस हो या कोई भी मतलब केमिकल रिएक्शन जो ढेर सारे होते हैं अंदर में, वो जो भी होता है वो Cytoplasm में होता है, ठीक है।
अब सेकंड फंक्शन इसका देखते हैं। It helps the exchange of material between cell organelles. अब जैसे एक मैं फिर से एक यहाँ पे थोड़ा क्लीनर डायग्राम बनाता हूँ। तो सपोज ये सेल आप देख सकते हैं, थोड़ा क्लीनर व्यू, ये Cell Membrane है, ये Nucleus है आपका, और ये जो डिफरेंट डिफरेंट Cell Organelles है इनके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे। सपोज ये Mitochondria है, ये Endoplasmic Reticulum है, तो इनके बीच में सपोज कुछ भी ट्रांसफर करना है तो इसका मीडियम की तरह एक्ट करता है Cytoplasm में। यहाँ से अगर यहाँ पे राइबोसोम या प्रोटीन बनाता है, उसको यहाँ जाना है तो वो Cytoplasm से होता हुआ जाएगा, ठीक है। इसलिए तो ये वैक्यूम तो नहीं हो सकता, तो एक मीडिया है जिसके थ्रू आप ट्रांसफर हो सकता है, ठीक है, कोई भी मटेरियल्स विद इन द सेल, ठीक है। तो it it helps in exchange of material between the cell organelles. तो इसका थर्ड फंक्शन देख लेते हैं, तो वो है it acts as a store house of vital molecules such as amino acids, glucose, vitamins, ठीक है। तो जितने भी सेल्स में अमीनो एसिड्स होते हैं, प्रोटीन का जो ब्रोकन फॉर्म होता है अमीनो एसिड होता है, ठीक है, ग्लूकोज जो हो गया एक तरह से, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स हो गए, उनका एकदम सिंपल फॉर्म हो गया, विटामिन ये सारे जो होते हैं ये जो भी इसमें स्टोर करके रखता है, ठीक है, कि किसी ऑर्गेनिल को जरूरत हो तो वो उसे दे सकता है, ठीक है। तो एज अ स्टोर हाउस भी एक्ट करता है। तो Cytoplasm हम देख सकते हैं जो कलरलेस फ्लूइड होता है वो होता है, और इसके भी मल्टीपल फंक्शंस है। तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट ऑर्गेनिल की तरफ। जो चलिए सबसे पहला जो हमारा आता है आ, सेल के अंदर वो है इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिल, वो है Nucleus, ठीक है। तो Nucleus को ब्रेन ऑफ द सेल भी कहा जाता है। सेल के अंदर जो Nucleus होता है वो सारे फंक्शंस को रेगुलेट करता है, ठीक है, इसलिए उसे ब्रेन ऑफ द सेल कहा जाता है। अब चलिए Nucleus के बारे में कुछ जानते हैं। It is the controlling centre of all the activities in the cell. तो सेल के अंदर जो भी हो रहा है कि कब कितना एनर्जी रिलीज होना है, कब कितना एनर्जी एब्जॉर्ब होना है, या कोई केमिकल रिएक्शन होना है, उसको डिसाइड कौन करता है? ये Nucleus डिसाइड करता है, ठीक है। Hence it is called the brain of the cell, ठीक है। ये तो इसका एक इंपॉर्टेंट फंक्शन था ही। और ये देखिए अब ये जो होता है ये डबल लेयर्ड इसमें एक मेम्ब्रेन होता है। जो भी Nucleus होता है इसके इसके आउटसाइड में भी एक बॉल वॉल होता है, ठीक है, जिसे हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। जिस तरह सेल का जो आउटर लेयर होता है उसे हम कहते हैं Cell Membrane, वैसे ही Nucleus का जो आउटर वॉल रहता है उसे हम कहते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। और ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन रहते हैं इसमें ढेर सारे पोर्स रहते हैं, इसमें हल्के छेद बने रहते हैं, ठीक है, छोटे छोटे माइक्रो छेद बने रहते हैं, जिसके through transfer of material inside and outside हो सकता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आपस में इनक्लोज्ड है ये, इस Cytoplasm से कुछ अंदर जाना है या Nucleus से कुछ बाहर जाना है तो वो थ्रू इन पोर्स से होता है, ठीक है। तो यहाँ देखिए there are pores present on the nuclear membrane that allows the movement of substance from one from the membrane to the cytoplasm, ठीक है।
तो ये था जो Nucleus का स्ट्रक्चर के बारे में बता रहा था। इसका एक फंक्शन मैंने क्या देखा, बताया कि आपकी brain of the cell it controlling centre of all activities. एक और इसका इंपॉर्टेंट फंक्शन है और वो इस जो सेल डिवीजन है, सेल का रिप्रोडक्शन है, उसमें इसका मेजर रोल होता है, ठीक है। जो सेल होता है जब भी रिप्रोड्यूस करेगा तो क्या होगा, एक सेल दो सेल में बन जाएगा। ये जो एक सेल है ये मिलके बन जाएगा दो सेल, ठीक है, बीच से टूट के दो सेल बन जाएगा। यही होता है फॉर्म ऑफ रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो इसमें जो मेन रोल अदा करता है वो होता है Nucleus. Nucleus का अगर मैं आपको अभी अभी थोड़ी देर पहले आपको ये बात ये दिखाता हूँ, स्ट्रक्चर दिखाता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसके अंदर काफ़ी ये थ्रेड लाइक आपको स्ट्रक्चर दिख रहे होंगे, इन्हें कहते हैं क्रोमेटिन फाइबर्स, ठीक है। और यही बाद में ये जो देख सकते हैं आप क्रोमेटिन फाइबर्स है, यही बाद में कंडेंस होकर क्रोमोसोम बन जाते हैं। और इन क्रोमेटिन फाइबर्स के अंदर ही होता है आपका जो डीएनए होता है। आपने देखा होगा डीएनए का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा, जिसमें इंफॉर्मेशन होता है कि सेल कैसे ग्रो करेगा, सेल कैसे क्या क्या फंक्शंस अप्लाई करेगा, जो भी इंफॉर्मेशन होता है वो डीएनए में होता है, ठीक है। और ये जो डीएनए रहता है ये कहाँ पे स्टोर्ड रहता है, आपको याद रखना है, क्रोमेटिन फाइबर्स में, Nucleus में, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप न्यूक्लियर, आप डबल लेयर्ड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन देख सकते हैं। और इसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ यहाँ पोर्स बने हुए हैं ये इसमें, ताकि मटेरियल कुछ अंदर बाहर जा सके, ठीक है। अब न्यूक्लियर के अंदर ये देख रहे थे, न्यूक्लियर के अंदर भी एक कंडेंस्ड मटेरियल होता है जिसको कहते हैं न्यूक्लियोलस, ठीक है। बाकी आप पार्ट्स उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप छोड़ सकते हैं। इसके अंदर जो लिक्विड भरा रहता है उसे कहते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है, आप वो एक याद रख सकते हैं। इसके अंदर जो लिक्विड रहता है वो रहता है न्यूक्लियोप्लाज्म। जैसे सेल के अंदर Cytoplasm होता है, Nucleus के अंदर न्यूक्लियोप्लाज्म होता है, ठीक है, ठीक है। तो ये Nucleus का स्ट्रक्चर था। Nucleus में आपको मेनली याद रखने हैं जो उसके फंक्शंस थे, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि it is the brain of the cells, controls all the activities, ठीक है, controlling centre of all the activities. और दूसरा आपका इसका सेलुलर रिप्रोडक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। इसके अंदर क्रोमेटिन फाइबर्स के अंदर आपका डीएनए होता है, ये बस आप याद रखिए। चलिए आ जाते हैं बाकी जो स्ट्रक्चर ऑफ द सेल्स में डिफरेंट Cell Organelles को। तो Cell Organelle का मतलब क्या होता है, जैसे हमारे ह्यूमन बॉडी हो गया, हमारा ह्यूमन जो शरीर हो गया, इसके अंदर ढेर सारे ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है। जैसे हमारा लंग्स हो गया, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए स्टमक हो गया, किडनी, लिवर, लिवर हो गया, किडनी होते हैं। तो ये सारे ऑर्गन्स हम बोलते हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस करते हैं और सारे मिल के जब फंक्शन करते हैं तो हमारा ह्यूमन और जो अपना ह्यूमन बॉडी है वो काम करता है, ठीक है। तो इन्हें ऑर्गन्स कहते हैं। ठीक उसी तरह सेल के अंदर डिफरेंट डिफरेंट छोटे छोटे membrane-bound structures होते हैं, ठीक है। membrane-bound structure मतलब वो एक सेपरेट एंटिटी हो गया जो कि कुछ स्पेशल फंक्शन करते हैं, ठीक है, उन्हें कहते हैं ऑर्गेनिल। तो सेल का ऑर्गन होता है एक तरह से Cell Organelle, ठीक है। तो सेल क्या चीज़ से बना है, अगर हम अब मेजर मेजर अगर तीन कैटेगरी में बांटना चाहें तो एक आपका हो गया Cell Membrane या Cell wall plant cells में एक्स्ट्रा होता है, अंदर एक Nucleus होता है, ठीक है, Cytoplasm हो गया और Cytoplasm में तैरते हुए डिफरेंट Cell Organelles हो गए, ठीक है। तो ये मेन आपका हो गया। Cytoplasm को भी कुछ लोग ऑर्गेनिल के पार्ट में ही लेते हैं, बट क्योंकि ये membrane-bound structure होता है इसीलिए हम कहेंगे कि अभी के लिए हम बोलते हैं कि Cytoplasm के अंदर ऑर्गेनिल्स तैरते हैं, ठीक है। तो आपको एग्जांपल देता हूं मैं। सबसे पहले Mitochondria हो गया। Mitochondria कुछ इस तरह सपोज दिखता है, ये ऐसा ऐसा कुछ दिखेगा, वो तैरते हुए रहेगा आपके Cell के अंदर, उसका कुछ फंक्शन रहेगा। या एक Lysosome होगा, उस वो भी एक गोल गोल कुछ मटेरियल होता है, उसका भी एक फंक्शन रहेगा। तो इन तरह के जो डिफरेंट एक तरह से ऑर्गेनिल्स है वो कुछ अलग अलग फंक्शन करेंगे, जिसके कारण Cell कुछ एक पर्टिकुलर फंक्शन करेगा। तो ये होता है Cell Organelle, ठीक है। तो these are nothing but membrane bound structure within a cell, and organelles are useful because they allow separation of various functions by performed by the cell, ठीक है। तो ये अलग-अलग फंक्शन अलग-अलग ऑर्गेनिल्स को सेपरेटेड रहता है। तो चलिए सबसे पहला ऑर्गेनिल देखते हैं, वो है Endoplasmic Reticulum, ठीक है। The structure of endoplasmic reticulum is quite similar to that of plasma membrane. मतलब ये इसका जो मटेरियल होता है, जिस चीज़ से बना होता है, वो सिमिलर होता है जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो आपका होता है उसी तरह का मटेरियल से बना रहता है, ठीक है। The endoplasmic reticulum is large irregular network of tubes of double membrane. It is controlled by both cell membrane and nucleus. Uh, it is connected, sorry. ठीक है, तो मैं आपको इसका इमेज दिखा देता हूँ एक बार। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आ, ये जो आपका रहता है Endoplasmic Reticulum, ऐसा ट्यूब जैसा सा रहता है और आपका डबल लेयर रहेगा, ये ट्यूब्स रहेगा और ये Cell एक तरफ से Cell Membrane से टच रहेगा और एक तरफ से Nucleus से टच रहेगा। बहुत केस में आप देख सकते हैं नहीं भी टच्ड है, मतलब ये आपको क्यों दिख रहा है, क्योंकि ये टॉप व्यू होगा, हो सकता है कि एंड तक नहीं दिखा रहा है आपको, बट ये कनेक्टेड रहता है एक तरह से, ट्यूब के फॉर्म में रहता है। एक तरफ से Cell Membrane रहेगा और एक तरफ से Nucleus में अटैच्ड रहता है, ठीक है। तो ये जो होता है आपका, आपका रहता है, ये इसे कहते हैं Endoplasmic Reticulum, ठीक है। अब इसमें देख सकते हैं कि दो तरह के Endoplasmic Reticulum होते हैं, एक रफ Endoplasmic Reticulum और एक स्मूथ Endoplasmic Reticulum, ठीक है। इनमें डिफरेंस क्या होता है ये देख लेते हैं जल्दी से। देखिए जो रफ Endoplasmic Reticulum होता है, बस उसमें ये डिफरेंस है क्योंकि वो देखने में रफ रहता है क्योंकि उसमें Ribosomes, छोटे छोटे राइबोसोम जो है ना वो उसमें अटैच्ड रहते हैं। जैसे अगर ये नॉर्मल Endoplasmic Reticulum है, ठीक है, तो रफ वाले जो रहेंगे, ये सपोज स्मूथ है तो उसमें छोटे छोटे Ribosomes ऐसे स्टिक रहते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इन्हें रफ, जब माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो रफ जैसा दिखता है, इसलिए रफ Endoplasmic Reticulum बोला जाता है। ठीक है, तो द Ribosomes का फंक्शन क्या है ये देख लेते हैं। इसका फंक्शन होता है protein synthesis, sites of protein manufacture आप देख सकते हैं राइबोसोम का, ठीक है। और ये जो मैन्युफैक्चर प्रोटीन, जब प्रोटीन होता है जो राइबोसोम बनाता है, ये अलग-अलग पार्ट्स में आपके सेल को भेजा जाएगा, ठीक है, जब जैसा ऐसा जरूरत पड़ेगा, ठीक है। तो राइबोसोम का बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है कि यहीं पे प्रोटीन्स बनते हैं, these are the site of protein synthesis. और ये राइबोसोम किसमें स्टिक रहते हैं, कभी-कभी फ्लोटिंग भी रहते हैं, सेल में बीच में भी तैरते हैं, आपको दिखेंगे राइबोसोम, नहीं तो आप Endoplasmic Reticulum में स्टिक भी रहते हैं, ठीक है। तो राइबोसोम का काम है प्रोटीन सिंथेसिस। अब अगर फंक्शन ऑफ Endoplasmic Reticulum देखा जाए, ठीक है, तो इसके अंदर जो राइबोसोम था वो तो आपको प्रोटीन बना के दे ही रहा है, साथ ही साथ it forms the supportive framework of the cell, ठीक है। आप देख, आपने देखा था कि सेल का ये जो सपोज ये सेल है और ये आपका Nucleus है, सपोज इसमें यहाँ पे Endoplasmic Reticulum रहेगा, यहाँ रहेगा, यहाँ रहेगा, तो इसको क्या करेगा, एक तरह से सपोर्ट देगा, एक, एक शेप देगा, ठीक है। तो it forms the supportive framework of the cell. Third function क्या है, इट ऑल्सो, इसमें सिंथेसिस और ट्रांसपोर्ट। सिंथेसिस तो मैंने आपको बताया ही कि प्रोटीन सिंथेसिस होता है, साथ साथ ये ट्रांसपोर्ट भी करता है, क्योंकि ये ट्यूबुलर टाइप का स्ट्रक्चर रहता है तो ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है। तो प्रोटीन या फिर कुछ और मटेरियल भी ट्रांसपोर्ट कर सकता है। तो in different region of cytoplasm और बिटवीन Cytoplasm एंड Nucleus, तो Nucleus में भी ये कनेक्टेड रहता है, तो Cytoplasm से कुछ भेजना इसमें मटेरियल, तो वो भी आप इसके थ्रू जा सकता है, ठीक है। तो आपने देखा कि रफ में तो Ribosomes रहते हैं, बट स्मूथ का भी फंक्शन रहता है। ऐसा नहीं कि स्मूथ का कोई रोल नहीं। स्मूथ जो Endoplasmic Reticulum है वो आपका डिटॉक्सिफाइंग में बहुत सारे पॉइजन्स और ड्रग्स हो गया जो होता है उसमें काफ़ी ये रोल अदा करता है, ठीक है। तो डिटॉक्सिफिकेशन में स्मूथ का रोल रहता है, और प्लस स्मूथ ऐसे भी सपोर्टिव फ्रेमवर्क तो देता ही है, ठीक है। सपोर्टिंग फ्रेमवर्क, ट्रांसपोर्ट, इस पर का रोल तो करता ही है, साथ साथ ये डिटॉक्सिफिकेशन में भी हेल्प करता है। तो ये मेनली था आपका Endoplasmic Reticulum का फंक्शंस। आपने देखा इसका फंक्शंस क्या क्या था। सबसे पहले सपोर्टिव फ्रेमवर्क देना, इसमें जो राइबोसोम स्टिक रहते हैं वो प्रोटीन बनाते हैं, फिर ये प्रोटीन को ट्रांसमिट करना या ट्रांसपोर्ट करने में भी काम आता है, ठीक है। तो ये दो मेन फंक्शंस थे आपके, अ, Endoplasmic Reticulum के। फिर अब देख लेते हैं Ribosomes को। अभी आपने Ribosomes को पढ़ा, इसका जो मेन फंक्शन होता है क्या होता है, वो प्रोटीन सिंथेसिस होता है। राइबोसोम मैंने बताया आपको कि Endoplasmic Reticulum के ऊपर तो हो ही सकते हैं, साथ साथ आपके सेल में बीच में कहीं कहीं फ्लोटिंग भी Ribosomes होते हैं, ठीक है। इसका आपको, आपको, अ, इंपॉर्टेंट याद रखना है कि it, it is compose mainly of RNA. जिस तरह डीएनए होता है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, वैसे आरएनए होता है राइबोज न्यूक्लिक एसिड। तो आरएनए से मेनली कंपोज्ड होता है आपका राइबोज, ठीक है। तो चलिए मेनली तो हमने पढ़ ही लिया है। These are small round granules which are either scattered और attach to the outside of the Endoplasmic Reticulum, ठीक है। मेन फंक्शंस प्रोटीन सिंथेसिस। तो राइबोसोम को हम कंप्लीट करते हैं और चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट ऑर्गेनेल पे।
नेक्स्ट आते हैं सेंट्रोसोम पे, ठीक है। सेंट्रोसोम एक ऑर्गेनेल है जिसका मेन रोल जो होता है वो आपका सेल डिवीजन के टाइम ही आता है। बाकी ये उतना इंपॉर्टेंट, मतलब बाकी उतना रोल उसका नहीं आता जब तक सेल डिवीजन नहीं हो तब तक इसका मेन रोल नहीं आता है, ठीक है। आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि centrosome only in animal cells होता है। जब हम डिफरेंस पढ़ रहे थे between plant cell and animal cells तो उस समय हमने देखा था सेंट्रोसोम सिर्फ एनिमल सेल में होता है, ठीक है। जिस प्रकार Plastids, Vacuoles ये सब प्लांट सेल्स में होते थे, Cell wall, उसी तरह सेंट्रोसोम एनिमल सेल में सिर्फ होता है। तो सेंट्रोसोम देख सकते हैं, it is a small organelle having one और टू सेंट्रियोल्स। तो सेंट्रोसोम जो होता है वो कुछ इस तरह का दिखता है, स्टार टाइप का स्ट्रक्चर होता है ऐसे ऐसे, और इसके बीच में या तो एक या दो सेंट्रियोल्स होते हैं, ठीक है। इसका फंक्शन हम बाद में देखेंगे जब हम सेल डिवीजन पढ़ रहे होंगे, उस समय देखेंगे से, आ, इसे एस्टर्स कहते हैं और कैसे इसका रोल होता है सेल डिवीजन में, ठीक है। अभी के लिए बस आप ये जानिए कि इसका फंक्शन क्या आता है। It initiates and regulates the cell division, ठीक। It forms spindle fibres with the help of asters. तो ये भी हम सेल डिवीजन में ज़्यादा इंपॉर्टेंट जब पढ़ेंगे तब ज़्यादा डीप में पढ़ेंगे। अभी के लिए आप जानिए सेंट्रोसोम क्या, it it is mainly present in animal cell और not mainly, it is only present in animal cell, और इसका मेन फंक्शन होता है वो सेल डिवीजन के समय होता है, ठीक है। It is found near the nucleus, हमेशा ये Nucleus के पास ही रहता है। अगर ये सेल है, ये Nucleus है, तो Nucleus के आसपास ही आप इसको देख सकते हैं सेंट्रोसोम। चलिए हम नेक्स्ट ऑर्गेनेल के पास आते हैं, वो है Mitochondria. बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल क्योंकि इससे काफ़ी क्वेश्चंस आ चुके हैं पहले भी। अब Mitochondria जो होता है ये एक टू मेम्ब्रेन, Mitochondria जो होता है ये energy power house of the cell होता है, ठीक है। एनर्जी जो क्रिएट होता है वो यहीं पे होता है, ठीक है। तो mitochondria have two membrane covering instead of just one. तो Mitochondria में टू डबल मेम्ब्रेन होता है, आप देख सकते हैं। आ, उसके बाद the outer most membrane is very porous while the inner membrane is deeply folded. जो इनर मेम्ब्रेन इसका जो डीपली फोल्डेड होता है इसी को बोलते हैं हम क्रिस्टे, ठीक है। ये जो फोल्ड्स होता है ना इसे कहते हैं क्रिस्टे, ठीक है। अब ये जो फोल्ड्स होते हैं ये किस चीज में हेल्प करता है? जब फोल्ड कहीं भी ज्यादा ऐसा ऐसा हो रहा हो तो आप समझिए कि सरफेस एरिया बढ़ाने के लिए हो रहा है। जितना फोल्ड्स होगा उतना सरफेस एरिया बढ़ेगा, ठीक है। आप देख सकते हैं अगर ये एक स्ट्रेट लाइन होता तो बस इतना सरफेस एरिया मिलता है इसको इधर और इधर, बट अगर फोल्ड्स है तो इसको कितना ज़्यादा सरफेस एरिया मिल रहा है। तो फोल्ड्स का मेन पर्पस इसलिए होता है, और ज़्यादा सरफेस एरिया होगा तो ज़्यादा केमिकल रिएक्शन हो सकता है, ठीक है, ज़्यादा एटीपी फॉर्म हो सकता है। एटीपी क्या होता है अभी हम देख लेते हैं। देखिए mitochondria is known as the power house of the cell. इसको आपको तो याद ही रख लेना है कि which is the power house of the cell, तो आपका Mitochondria. अब ये जो एनर्जी बनाता है वो किस फॉर्म में बनाता है? वो बनाता है एटीपी यानी एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। तो इसे कहते हैं एटीपी। और एटीपी जो होता है ये energy currency of the cell होता है। तो जिस प्रकार आपका सपोज एक पावर हाउस है, ठीक है, तो पावर हाउस हो गया आपका Mitochondria, और ये जो एनर्जी क्या बना रहा है, इलेक्ट्रिसिटी बनाता है पावर हाउस। उसी तरह हमारा जो Mitochondria वो क्या बनाता है, वो बनाता है एटीपी। तो एटीपी क्या हो गया, एक तरह से इलेक्ट्रिसिटी हो गया, यानी करेंसी हो गया। इसे कहा जाता है energy currency of the cell, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि एटीपी ही है, ये एनर्जी है। अब एक और फैक्ट आपको याद रखना है Mitochondria के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट है कि they have their own DNA and Ribosomes, ठीक है। ये फैक्ट आपको याद रखना है, बहुत ही कम ऑर्गेनिल का स्पेशल फैक्ट्स होता है, जैसे कि आपका प्लास्टिड होता है, प्लास्टिड में अपना डीएनए होता है, उसी तरह Mitochondria हो गया अपना डीएनए होता है, और आपने हमने देखा था Nucleus में जो क्रोमेटिन फाइबर्स होते हैं उसमें अपना डीएनए होता है, ठीक है। तो they have their own DNA and Ribosomes, याद रखिएगा। चलिए अब नेक्स्ट ऑर्गेनिल की तरफ आते हैं और वो है लाइसोसोम। लाइसोसोम भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे भी क्वेश्चन आ सकता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको दिखाता हूँ। They are called the suicidal bag of cell. Suicidal bags क्यों? क्योंकि ये जब सेल ओल्ड होता है या सेल पे जब ज़्यादा डैमेज हो जाता है तो सेल को डिस्ट्रॉय करने के काम आता है, ठीक है। तो लाइसोसोम का आपको याद रखना है, they are called the suicidal bags, ये सबसे इंपॉर्टेंट इसका फैक्ट है। चलिए बाकी डिटेल में पढ़ लेते हैं। तो देखिए lysosomes are membrane bound sacs जिसमें डाइजेस्टिव एंजाइम्स भरे होते हैं। देखिए डाइजेस्टिव एंजाइम्स, डाइजेस्टिव एंजाइम्स से क्या करता है ये, जो भी फॉरेन मटेरियल आ गया आ, या फिर कुछ वेस्ट जनरेट होता है सेल के अंदर या कुछ ऑर्गेनिल जो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं उनको डाइजेस्ट करके खत्म कर देता है, ठीक है। तो lysosomes are kind of waste disposal system of cell, they can keep the cell clean by digesting. Digesting करके, डाइजेशन मतलब क्या होता है, उस चीज़ को खत्म कर देगा, ठीक है, उस चीज़ को डिस्ट्रॉय कर देगा। Any foreign material as well as worn out cell organelles, तो कोई फॉरेनर्स हमला करता है सेल पे तो लाइसोसोम हेल्प करता है उसको एंजाइम्स के थ्रू डाइजेस्ट करके, ठीक है। इसका फंक्शंस देख रहे हैं, इंट्रासेलुलर डाइजेशन अभी हमने देखा, डिस्ट्रॉइंग द फॉरेन मटेरियल्स, तो एक तरह से ये सेल को हेल्प कर रहा है, सेल को बचा रहा है from the foreign materials such as bacteria हो गया या कोई पॉइजन हो गया, इस तरह के कुछ आते हैं तो उन, उनसे ये बचाता है। और वो कैसे करता है lysosome? Because it has very powerful digestive enzymes. उनके पास जो एंजाइम्स है वो पावरफुल है, वो किसी चीज़ को भी डाइजेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। Capable of breaking down organic, all organic material, जितना भी ऑर्गेनिक मटेरियल उसको ब्रेक डाउन करने का इसके पास पावर रहता है, इसलिए वो ब्रेक डाउन कर देता है। और finally when the cell gets old या फिर डैमेज हो जाता है तो लाइसोसोम पूरे सेल को भी, लाइसोसोम जब बर्स्ट हो जाएगा, ठीक है, वो सैक होता है ना, मैंने बताया सैक है जिसमें डाइजेस्टिव एंजाइम होता है, तो बर्स्ट हो जाएगा और पूरा सेल को ही डिस्ट्रॉय कर देगा, ठीक है। Hence it is known as the suicidal bags. तो ये आपका आर्मी भी है और सुसाइडल बैग भी है, जब जरूरत पड़ता है तो फॉरेन मटेरियल को भी मारता है और, और जब नहीं संभाल पाए तो पूरे सेल को भी डिस्ट्रॉय कर पाता है। चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट Cell organelle की तरफ, वो है गोल्जी अपैरेटस, ठीक है। तो गोल्जी अपैरेटस या Golgi Bodies भी बोलते हैं इन्हें, Golgi Bodies, ठीक है।
ये भी कुछ नहीं होते, ये मतलब सिंपल, ये इनका नाम जो पहले देखिए पड़ा है इसलिए क्योंकि कैमिलो गोल्जी जो था उन्होंने इसे पहली बार डिस्कवर किया था, ठीक है, तो इसलिए इनका नाम गोल्जी अपैरेटस है, Golgi Bodies है। तो Golgi bodies consist system of membranes, sorry system of membrane bound vesicles, cistern and vacuoles, ठीक है। तो इनसे मिलकर ये बना रहता है, ठीक है। उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप यहाँ बस ये याद रखिए इनका फंक्शंस जो है उसमें, उसमें एक इंपॉर्टेंट है कि it is informed in the formation of lysosome. Lysosome जो अभी हमने पढ़ा उसके फॉर्मेशन में इसका इंपॉर्टेंट रोल होता है। और इसका जो एक सेकंड फंक्शन है वो है secretion of enzymes and hormones. तो Lysosomes के अलावा ये भी कुछ एंजाइम्स हार्मोन्स रिलीज करता है, ठीक है। Lysosomes mainly digestive enzymes release कर सकते हैं, ये कुछ अलग है, इसका डिफरेंट एंजाइम्स हार्मोन्स रिलीज करता है, ठीक है। तो आप ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट फिर भी आप याद रखिएगा गोल्जी अपैरेटस। नेक्स्ट आते हैं Vacuoles पे। Vacuoles हमने पढ़ा था कि ये जो मेन होते हैं ये प्लांट सेल्स में ज़्यादा होते हैं और एनिमल सेल्स में अगर होते भी हैं तो ये स्मॉलर इन साइज होते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियस बात होगा ये जो फंक्शन होगा प्लांट सेल्स में इनका ज़्यादा होगा। तो these are storage sacs that contain solid या लिक्विड मटेरियल्स। तो इसमें मेनली फ्लूइड टाइप का मटेरियल ही होता है बट सॉलिड मटेरियल भी ये कंटेन कर सकता है, ठीक है। और लार्ज स्टोरेज सैक्स होते हैं। They are prominent and large in plant cells while in animal cells they are either absent और प्रेजेंट, अगर होते हैं तो स्मॉलर होते हैं। तो मैंने अभी आपको जस्ट बताया यही चीज़, ठीक है। अब Vacuoles का जो बाहरी लेयर होता है वो उसे कहते हैं हम tonoplast. It is covered by a covering known as tonoplast. ये आप याद रख सकते हैं। वैक्यूल, ये क्वेश्चन की तरह आ सकता है कि Vacuoles का आउटर लेयर क्या होता है, उसे क्या बोलते हैं, तो टोनोप्लास्ट बोलते हैं। अब Vacuoles का फंक्शंस देख लेते हैं। तो Vacuoles का अगर यहाँ पे आप देख सकते हैं, these are storage sacs. तो स्टोरेज ऑफ वाटर, प्लांट में आपको देखते हैं जो रिजिडिटी होता है मेंटेन करके रखना पड़ता है, तो उसमें वाटर का बहुत रोल होता है। तो storage of water and other materials, other materials भी स्टोर करके डिसॉल्व करके रख सकते हैं, जैसे अमीनो एसिड्स, शुगर या फिर वेरियस ऑर्गेनिक एसिड्स, जो भी प्लांट को जरूरत हो वो स्टोर करके रख सकता है। तो एक तरह से स्टोर हाउस है, दीज आर स्टोरेज बैग्स, ठीक है। प्लस प्लांट सेल्स में ये एक और चीज प्रोवाइड करता है, these provide rigidity and turgidity to the plant cell, ठीक है। तो प्लांट सेल में रिजिडिटी लेने के लिए दो तीन चीज़ें, पहले तो Cell wall आपको रिजिडिटी प्रोवाइड करता है, प्लस ये जो Vacuoles रहते हैं ये अच्छा खासा पोर्शन, 70% पोर्शन ऑफ प्लांट सेल को भर के रखते हैं, तो इस कारण एक सेल का एक स्ट्रक्चर रिजिड होता है, ठीक है। तो ये था main roles of Vacuoles. Plant cell का हमने एक पहले तो Vacuoles पढ़ा इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल, अब एक और इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल पढ़ता है वो है Plastids. Plastids जो होता है ये सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल्स में होता है, ठीक है। तो पहले इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। Found only in plant cells, जिस तरह से centrosome found only in animal cells था, उसी तरह ये सिर्फ फाउंड इन प्लांट सेल्स होता है।
अब इनका फंक्शंस क्या है? Store starch and imparts colour to the plant. आपको देख, आप देखते होंगे प्लांट में जो अलग-अलग फूल होते हैं, अलग-अलग आपका ये होता है, अ, फल होते हैं, ठीक है, फ्रूट्स होते हैं, उनका अलग-अलग कलर होता है। अ, तो ये जो कलर जो होते हैं जो अलग-अलग इम्पार्ट कर रहे हैं, ये आपको इम्पार्ट करते हैं आपके Plastids, ठीक है। अब एक और यहाँ पे देखिए, इट कंटेन्स डीएनए। तो अभी तक आपको डीएनए किस किस चीज़ में दिखा है? एक प्लास्टिड में दिखा है, एक Mitochondria में दिखा है और एक आपका Nucleus में तो रहता ही है इन क्रोमेटिन फाइबर्स, ठीक है। तो ये तीन जगह पे आपको डीएनए याद रखना है, इट कंटेन्स डीएनए। अब Plastids को अगर देखा जाए तो दो तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं, एक होता है क्रोमोप्लास्ट और एक होता है ल्यूकोप्लास्ट। क्रोमोप्लास्ट क्या होता है? ये कलर्ड Plastids होते हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट कलर इंपार्ट करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया अलग अलग फ्लावर या प्लांट्स को अलग अलग कलर देते हैं, ठीक है। और ठीक ल्यूकोप्लास्ट क्या होता है? दीज आर कलरलेस, ये वाइट या फिर कलरलेस Plastids होते हैं। तो अब वाइट है तो इसकी कलर इंपार्ट तो नहीं कर रहा है, बट ये स्टोरेज ऑफ मटेरियल्स में काम आता है, ठीक है, such as starch, oils and proteins. तो ये जो है प्लास्टिड, जो कलरलेस प्लास्टिड है, ये ल्यूकोप्लास्ट, इसका मेनली यूज है, ठीक है, storage of starch, mainly starch store करने के काम आता है, बाकी ऑयल्स और प्रोटीन्स भी इसमें होते हैं। बाकी अगर क्रोमोप्लास्ट की बात कर जाए तो इसमें मेनली क्या आपका करता है, it imparts colour to the flowers and fruits. आपने देखा होगा कुछ रेड होते हैं, एप्पल रेड होता है, ठीक है, या फिर जामुन होता है वो वायलेट टाइप का होता है, ठीक है, वायलेट कलर का कुछ देता है, एंथोसाइनिन करके होता है, वो वायलेट रहेगा। तो अलग-अलग इसमें Plastids में, अ, मटेरियल होते हैं जो उसको अलग-अलग कलर देता है। अब जैसे मैं यहाँ दो एग्जांपल आपको दिखाता हूँ। ज़ैंथोफिल जो है ये आपको येलो कलर इंपार्ट करता है और कैरोटीन जो है ये आपको ऑरेंज रेड कलर इंपार्ट करता है, ठीक है। इसी तरह एंथोसाइनिन है वायलेट कलर इंपार्ट करता है, आप चाहें तो याद रख सकते हैं, ठीक है। ये दो आप कोशिश करिए याद रखने का। अब क्रोमोप्लास्ट में एक टाइप ऑफ, अ, बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ क्रोमोप्लास्ट होता है और वो होता है क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट क्या होता है, क्योंकि इसमें आपका ग्रीन जो पिगमेंट आपने सुना होगा फोटोसिंथेसिस जो होता है, इसमें ही इसी क्लोरोप्लास्ट के कारण होता है, ठीक है, फोटोसिंथेसिस। तो आप जो भी पौधा का कलर जितना भी देखते हैं, आप मेनली देखते हैं ग्रीन रहता है और उसी के थ्रू फोटोसिंथेसिस होता है। फोटोसिंथेसिस के बारे में आपने जाना होगा कि सनलाइट के मदद से कैसे वो लोग ग्लूकोज बनाते हैं। आदमी अपना खुद का, आ, जो प्लांट, सॉरी, प्लांट्स अपने खुद का ग्लूकोज बनाते हैं, खुद का खाना वो बनाते हैं, ठीक है। जैसे सपोज लीफ में जो आपका क्लोरोप्लास्ट रहेगा उसी के मदद से फोटोसिंथेसिस इनिशिएट होता है और जो, अ, वाटर हो गया और कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से ग्लूकोज बनता है, ठीक है। तो वो प्रोसेस होता है फोटोसिंथेसिस का, उसमें क्लोरोप्लास्ट एक मेन रोल अदा करता है और वो क्या होता है, प्लास्टिड, इट्स अ प्लास्टिड।
तो इसी के साथ हमने मेजर जो Cell Organelles थे हमने कवर कर लिए हैं। आप देख सकते हैं, एक बार रिवीजन के लिए मैं आपको एक बार डायग्राम में दिखा देता हूँ। ये आपका जो बाहर लेयर हो जाता है, ये Cell Membrane होता है। इसके अंदर जो बड़ा सा ये आपको दिख रहा है ये होता है Nucleus, जो कि होता है ब्रेन ऑफ द Cell. इसके अंदर न्यूक्लियोलस होता है और क्रोमेटिन फाइबर्स होते हैं, ठीक है। इसके बाद एक मेम्ब्रेनस आपका ट्यूबुलर Structure होता है जो कि आपका from Cell Membrane to Nucleus जाता है, इसे कहते हैं Endoplasmic Reticulum. इसका काम स्टोरेज, ये सॉरी ट्रांसफर रहता है, ट्रांसफर ऑफ मटेरियल इधर से उधर। उसके अलावा Structure में भी ये हेल्प करता है, ठीक है, फ्रेमवर्क, स्ट्रक्चरल फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है सेल्स को। साथ ही साथ आप देख सकते हैं इसमें राइबोसोम जो स्टिक रहते हैं रफ वाले, ये देखिए रफ वाला था, ये स्मूथ है, ये रफ वाला, जिसमें राइबोसोम चिपके रहते हैं, तो राइबोसोम प्रोटीन सिंथेसिस के भी काम आता है। राइबोसोम ऐसे फ्लोटिंग भी हो सकता है जो कि प्रोटीन सिंथेसिस के काम आता है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रियन आप देख सकते हैं, माइटोकॉन्ड्रियन सिंगल को बोला जाता है और प्लूरल को Mitochondria बोला जाता है। तो इसके अंदर आपका this is the power house of the cell, इसमें एनर्जी प्रोड्यूस होती है in the form of ATP, adenosine triphosphate, ठीक है। इसके अंदर जो लिक्विड भरा हुआ है, कलरलेस लिक्विड, इसे कहते हैं Cytoplasm कहते हैं। और आप, आप देख सकते हैं यहाँ पे बाकी गोल्जी बॉडी या गोल्जी अपैरेटस, वो भी इसी तरह ट्यूबुलर Structure टाइप का रहता है। वेसिकल, हार्मोन सिक्रेशन ये सब के काम आता है, या फिर कुछ एंजाइम सिक्रेशन के काम आता है। और लाइसोसोम के फॉर्मेशन में इनका रोल होता है, ठीक है। अब देखिए रहा आपका गोल लाइसोसोम। लाइसोसोम क्या था? सुसाइडल बैग्स था, और साथ साथ फॉरेन मटेरियल से हेल्प करता था लड़ने के लिए। तो कुछ भी फॉरेन मटेरियल जैसे यहाँ पे से घुसेगा तो लाइसोसोम जाके उसे एंजाइम्स कुछ रिलीज करके वो डाइजेस्टिव एंजाइम्स उसको डाइजेस्ट कर लेगा और डिस्ट्रॉय कर देगा, ठीक है। तो ये लाइसोसोम का रोल होता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे Centrosome मुझे नहीं दिख रहा है। इसके अलावा यहाँ पे आपको दिख रहा है सेंट्रियोल्स, दो बनाए हुए हैं यहाँ पे सेंट्रियोल्स, तो वन और टू सेंट्रियोल्स होते हैं और इसके अराउंड स्टार लाइक Structure रहता है जो कि आपका हेल्प करता है बाद में जाके सेल डिवीजन में, ठीक है। प्लांट सेल्स की बात करें तो यहाँ देखिए Cell wall भी है और Cell Membrane भी है। Cell wall only in plant cells होता है। Vacuole आप देख रहे हैं कितना बड़ा Vacuole है, ठीक है। Vacuole का हमने क्या बताया, ये स्टोर करता है वाटर को आ, स्टोर करके, या फिर इसमें फैट्स रख सकता है, इसमें प्रोटीन रह सकता है, ठीक है। काफ़ी कुछ स्टोर करने का काम आता है Vacuoles. और साथ साथ ये रिजिडिटी भी और टर्जिडिटी भी प्रोवाइड करता है Cell को। Nucleus और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तो यहाँ पे है ही, साथ ही साथ Mitochondria भी आप देख सकते हैं यहाँ पे है, Cytoplasm भी है, सारे गोल्जी बॉडी बाकी सारे वही है, Endoplasmic Reticulum, ठीक है। बट इसमें Vacuole काफ़ी बड़ा है। इसके अलावा Plastids होते हैं इसमें, शायद ये आपका जो दिख रहा है ये प्लास्टिड है, ये ग्रीन प्लास्टिड है, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट, क्योंकि ये ग्रीन कलर इंपार्ट करता है टू द Cell, और यही, यही हेल्प करता है, इनिशिएट्स करता है आपका जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है उसको। तो चलिए मेनली Organelles हमने पढ़ लिए हैं, अब कुछ मिसलेनियस पॉइंट्स टू रिमेंबर देख लेते हैं। जैसे non living parts of the cell, कभी कभी क्वेश्चन आता है कि living parts of the cell कौन कौन से, non living parts of the cell कौन कौन से, तो मैं आपको नॉन लिविंग बता देता हूँ, इसके अलावा जो भी पार्ट्स होंगे वो लिविंग होंगे, ठीक है। तो Cell wall जो होता है वो नॉन लिविंग होता है पार्ट ऑफ द Cell.
सेकंड होता है वैक्यूल वैक्यूल होता है आपका नॉन लिविंग है। ग्रैन्यूल्स ग्रैन्यूल्स कुछ नहीं होते हैं, बस फ़ूड पार्टिकल या कुछ छोटे छोटे पार्टिकल जो सेल में घुस जाते हैं, ठीक है, वो होते हैं ग्रैन्यूल्स। इसके अलावा फैट ड्रॉपलेट्स, ये सारे जो आपके non living parts of the cell होते हैं। इसके अलावा जो भी पार्ट होता है आपका mitochondria, लाइसोसोम, राइबोसोम, सारे living parts of the cell होते हैं, ठीक है। एक और टॉपिक देख लेते हैं हम, और वो है type of the cell based on nuclear structure, ठीक है। तो दो टाइप ऑफ सेल होते हैं, ये कीवर्ड्स है इसलिए मैं आपको पढ़ा दे रहा हूँ। जैसे कि एक होता है प्रोकैरियोटिक सेल और एक होता है यूकैरियोटिक सेल। प्रोकैरियोटिक सेल क्या होता है? A cell in which nucleus is not well defined. और इसमें जो होता है कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होता है अराउंड द न्यूक्लियर मटेरियल वो फ्लोट करते रहते हैं ऐसे ही, ठीक है। तो आपका जो सपोज ये सेल हो गया, इसके अंदर हमने देखा एक प्रॉपर Nucleus है, proper well defined nucleus, nuclear membrane होता है, तो ये होता है यूकैरियोटिक सेल, ठीक है। जबकि अगर ऐसा ही एक सेल है जिसके अंदर न्यूक्लियर मटेरियल यानी क्रोमेटिन फाइबर, न्यूक्लियर ऐसे ही तैर रहे हैं, ठीक है, प्रॉपर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, तो ये आपका होगा प्रोकैरियोटिक सेल, ठीक है। जो प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म होते हैं वो होते हैं यूकैरियोटिक सेल, सॉरी वो होते हैं प्रोकैरियोटिक सेल, ठीक है। These are more primitive than the eukaryotic cell. और ये जो होता है आपका कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है। तो ह्यूमंस ये सब में आपको जो दिखेंगे वो ज़्यादा यूकैरियोटिक सेल्स दिखेंगे, ठीक है। बाकी आपका जो प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म, प्रिमिटिव ये सब में आपको प्रोकैरियोटिक सेल्स दिख सकते हैं। तो thank you everyone for watching this video. इस चैप्टर में हमने जो डिफरेंट ऑर्गेनिल्स था स्ट्रक्चर ऑफ द सेल को कंप्लीट कर लिया है। थोड़ा लंबा ये हो गया वीडियो, बट इसी के साथ हमने जो structure of the cell complete कर लिया है। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे डिवीजन ऑफ सेल को। डिवीजन ऑफ सेल को हम ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ेंगे क्योंकि उससे एक दो क्वेश्चन ही बन सकते हैं कि दो कीवर्ड ही बन सकते हैं। साथ ही साथ हम जो जितने भी हमने सेल के बारे में पढ़ा इसका एक पॉइंट्स टू रिमेंबर हम देख लेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ताकि इस चैप्टर का एक रिविजन हो जाए, ठीक है। तो सेल्स में से काफ़ी छोटे छोटे कीवर्ड्स काफ़ी निकलते हैं, जैसे mitochondria, power house of the cell, lysosome, suicidal bags, अलग अलग छोटे छोटे कीवर्ड्स हैं। इनसे क्वेश्चंस काफ़ी बनते हैं, ठीक है, और इनसे क्वेश्चन आ सकते हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है चैप्टर। तो thank you everyone for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Until then, good bye.
अगर आप इस चैनल का एफिशिएंटली यूज़ करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप इस चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएं, जहां पर आपको सारे वीडियोस टॉपिक वाइज सीरियली मिल जाएंगे। इससे आपको वीडियोस खोजने में कोई परेशानी नहीं होगी।